राधे राधे। मैं कल बतला रहा था कि कामनाओं का त्याग करके, ममता, अहंकार, स्पृहा आदि का त्याग करके कर्मयोगी को परम शांति की प्राप्ति होती है। उसके जीवन में कभी अशांति नहीं आती है। वो प्रारब्ध के भोगों को ऐसे स्वीकार कर लेता है जैसे समुद्र जो नदियों के तमाम जल को स्वीकार कर लेता है और विचलित नहीं होता। तो अब मैं इस विषय में ये कहना चाहता हूँ कि ये स्थिति जो प्राप्त होनी है, ये जिस उम्र में प्राप्त हो जाए वही उम्र उसके लिए कल्याणकारी। जैसे किसी को बालकपन में मिल जाए स्थिति, जैसे प्रहलाद जी को मिली, भक्त प्रहलाद को, तो बालकपन में ही वो पूर्ण हो गया। किसी ने युवावस्था में जाकर के इसको प्राप्त किया ऐसी स्थिति को, तो उसकी युवावस्था में वो उसकी साधना की पूर्णता हो गई। और यदि किसी ने साधना करते करते बहुत उम्र उम्र बिता दी और बुढ़ापे में जा कर के इस अवस्था को प्राप्त किया, तो उसका उसकी वृद्धावस्था उसके लिए संपूर्ण सफलता का वरदान है। लेकिन यदि कोई वृद्ध हो गया और मरने तक भी नहीं ठीक हो पाया, किंतु मरने के टाइम पर वो अपने चित्त को कामनाओं, ममताओं, अहंकारों, स्पृहाओं से मुक्त कर लिया मरने के पहले, तब भी उसकी परम गति निश्चित है। ऐसे समझो जैसे किसी ने कुछ मिर्च जैसी कड़वी चीज़ें खा लिया, लेकिन उसके बाद उसकी समझ में आ गया कि एक भोजन कड़वा था इसलिए मुंह खराब हुआ, तो उसके बाद बढ़िया सी मिठाई खा ले वो, तो उसका कड़वा मुख जो है फिर से मीठा हो जाता है। ऐसे भूल से किसी ने जीवन में न करने योग्य कार्य किया हो और जीवन के आखिर में वो भगवत भजन करता हुआ निष्काम हो जाए, निष्काम कर्मयोगी हो जाए, मोह ममता से मुक्त हो जाए, अहंकार आदि से मुक्त हो जाए और ज्ञान में स्थित होकर के कर्म करे, तो उसका मरण काल ही उसके जीवन का संपूर्ण फल प्रदान कर देता है। किंतु तुम तो अमर हो, और तुमको सब पहले से प्राप्त है। तो यह तो मैं तुम्हारे बहाने से और लोगों को सुना रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।